असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शारुख और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इंक्रिमेंटल ओटी अपडेट कैसे फ्लाश करना है दोस्तों आज कल आप अगर जाते होंगे अपने सिस्टम अपडेटर में तो देखते होंगे कि जो अपडेट्स आती है वह पूर कि पूरी देट मिली है जो कि यह साथ 128 की तो कैसे हम इंक्रिमेंटल ओटी अपडेट कर सकते हैं कैसे चोटे चोटे रॉम फाइल डाउनोड कर सकते हैं आए जानते इस वीडियो में दोस्तों अगर आपको इंक्रिमेंटल ओटी अपडेट करना है तो आपको सबसे पहले बटन पर टैप करना होगा डव्यवांड पर टैप करने के बाद आपकी धेल सारी दिवाइसर की लिस्ट दिखा देगी तो आपको जिस डिवाइस के लिए बी मुट नाए उससे की मेरा फोन है शौमी रेडमियोट4.x तो मैं शौमी रेडमियोट 4X पर टैप करूंगा दो उसके नीचे लिखा रहा है को तो आपको इंक्रीमेंटल रॉम पैक पर टैप करना होगा अब दोस्त जैसे ही है要ब आपको आपकी डिव्लॉपर रॉम में देखेंगे भी इंक्रीमेंटल रॉम पाउल आ जाएंगी अब आपको यहां पे चीज़े ध्यान रखनी है हर चीज़ का आप नाम ध्यान से परिये जैसे कि सबसे पहले लिखा हुआ मियू आई साथ इगारे तीस उसके बाद है साथ बारा एक से हमें डाउनलोड करना है तो इसले हम लोग टैप करेंगे साथ बारा एक के डाउनलोड लिंक पे क्योंकि दोस्ता हमारा जो सिस्टम है वो साथ बारा एक पे ही चल रहा है और साथ बारा एक से साथ बारा आठ में अपडेट करना है तो हमें वही वाला रॉम फाइल डाउनलोड करना होगा जो कि दोस्तों साथ बारा एक से 7-12-8 में ले जाए अगर मैं कोई और ROM फाइल डाउनोड कर लेता हूँ तो वो वर्क नहीं करेगा तो जो सिस्टम हमारा चल रहा है जिस सिस्टम पर हम चल रहा है उसी का जो है हमें डाउनोड करना होगा तो मेरी सिस्टम अभी 7-12-1 पर चल रही थी यानि कि दोस्तो यह जो है यह वही अपडेट है जितना हमें जरूरत है 312 MB के अपडेट है और यह अपडेट 312 MB की ही थी हाला कि हमें पूरी की पूरी 1.5 GB की अपडेट आ गई थी तो आप इस रॉम को पहले डाउनोड कर लिजे और डाउनोड करके फिर इसे अपडेटर से फलैश करना होगा तो चलिए दोस्तो देखते हैं कि हमें अपडेटर से कैसे फलैश करना है इसे अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी incremental OTA update जो है वो पूरी की पूरी डाउलोड हो गई है 312 MB की लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि जैसे ही डाउलोड हो जाए आप उससे कॉपी करके किसी और जगा पे रख लीजिए क्योंकि दोस्तों अगर मालीजे कभी ऐसा होता है कि आपके update फेल हो जाती है OTA update नहीं हो पाती है तो update होने के बाद automatically ये OTA update डिलीट हो जाएगी तो आप ज़रूर इसका एक copy रख लीजे तो चलिए बताता हूं कि कैसे flash करना है तो आपको settings में जाना है about full में जाना है system updater में जाना है और updater में जाने के बाद यहां पर देख सकते हैं 1.5 जी भी क्या हुई है यहां पर tap करना है और उसके बाद आपको explorer पर tap करना है और उसके बाद वह फाइल को चूज कर लेना है जो कि हमने ओटी अपडेट 312 MB के राउलोड की हुई है उसके बाद लोके पर tap करने के बाद आपको जहें नेट से connected रहना चाहिए फोन वाइफाई से या डेटा से connected रही है उसके बाद आपकी अपडेट होगी और डिक्रिप्ट होने के बाद कहेगा कि क्या आप रीबूट करना चाहते हैं ताकि रीबूट होने के बाद यह अपडेट हो पाए तो आप यहां पे रीबूट सिस्टम पे हमारी ओटी अपडेट फ्लैश हो जा रही है इंक्रिमेंटल ओटी अपडेट यह रही दोस्तों रेट इनक्रिमेंटल पैकेज और यहां पे होने लगा है अपडेट अब मैं आपको यह भी बता दू कि अगर आपके स्मार्ट फोन में टिल्वाइर पी रिकावरी या रेड इनक्रिमेंटल ओठी अपडेट हो जाएगि अगर आपका बिल्कुली ओरिजिनल फोन है तब भी इनक्रिमेंटल ओट फोन है तब भी इनक्रिमेंटल ओदेट डाइट से और एक बात और बता दू कि यहाँ पे recovery से flash होने में बहुत ही जादा time लगेगा इसलिए आप उसे ऐसे ही छोड़ दीजी और इसे होने दीजी आप panic ना किजी और ना ही reboot कीजी अपने से इसे दोस्तों पूरा होने दीजी और होने के बाद यह automatically reboot हो जाएगा दोस्तों काफी जादा time लग सकता है इसलिए आप इंतजार जरूर कीजी ऐसा ना सुची कि हमारा जो फून है वो हैंक कर गया है या फिट लूर पी में फस गया है आप उसे छोड़ दीजिए उनके बाद automatically reboot हो जाएगा और reboot होकर कि आपका जो system है वह खुल जाएगा और update जो है वह पूरा का पूरा complete हो जाएगा तो य देखते हैं about phone में जाकर कि क्या इसका incremental update successful हुआ है या नहीं हुआ है यहां पर मैंने डाला अपने लोग स्किन पासवर्ड गया settings में about phone में और यहां पर आप देख सकते हैं कि वरजन लिख लिए साथ बारा आठ जोस्तों साथ बारा आठ यानिक आट दिसम मर्दों है 17 लेक आपको incremental update करना है flash तो अगर आपको में वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो फोन पर काम करती आप टेंसर नहीं लीजिए थैंक यू